हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने द RAYS INSTITUTE के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, हम लोग क्लास, क्लास 12th की physics देख रहे हैं, current electricity. जैसा कि हमने पिछले video lecture में हमने किरचॉफ लॉ के बारे में आपको डिस्कस किया था। किरचॉफ लॉ के दो लॉ हमने बताए थे आपको, एक होता है करंट लॉ, है ना, जिसको जंक्शन लॉ भी कहते हैं, है ना, और दूसरा बताया था हमने क्या, voltage law, Kirchhoff voltage law. तो हमने डिस्कस कर लिया था डिटेल में। तो किरचॉफ वोल्टेज लॉ के बारे में मैंने डेफिनेशन बता दी थी आपको। तो आज हमें उसके साइन कन्वेंशन के बारे में बताना था कि कब किधर चलते हैं और कैसे साइन लेते हैं और वोल्टेज क्या होता है, ठीक है। तो आइए इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं डिटेल में। देखिए, कहानी कुछ इस तरीके से है कि साइन कन्वेंशन, चिन्ह निर्धारण कैसे करते हैं हम लोग। तो ध्यान रखिएगा, ये देखिए क्लोज लूप के लिए काम करता है किरचॉफ वोल्टेज लॉ। किस लिए काम करता है? क्लोज लूप के लिए। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं एक चीज देखिए, ए बी सी डी, यहाँ पर क्या है, ए बी सी, आप देख रहे हैं इसमें एक सेल लगा हुआ है और नीचे ए डी सी वाले लूप में भी क्या लगा है, एक, एक, एक सेल लगा हुआ है ई टू, जिसका ई एम एफ कितना है, ई टू। तो अब देखिए <clears throat> यहाँ पर रेजिस्टेंस कितना है, आर वन, यहाँ पे बीच में रेजिस्टेंस लगा है आर टू और नीचे रेजिस्टेंस क्या कितना लगा है, आर थ्री लगा है, ठीक है। अब समझिएगा, देखिए करंट यहाँ से निकलेगा इस तरीके से, है ना, करंट यहाँ से निकलेगा I वन, करंट क्या निकलेगा बच्चा, I one करंट निकलेगा, प्लस वाले साइन से निकलता है, है ना। निकलते ही इसको यहाँ से ए पॉइंट पे पहुंचेगा, इसको दो रास्ते मिल जाएंगे बच्चा, कितने रास्ते, दो रास्ते, एक नीचे जाने का, इधर जाने का। तो क्या होगा, लेकिन यहाँ से कौन करंट आ रहा है, दूसरे सेल से आई टू करंट जा रहा है, ठीक है। जैसे आई टू करंट जाएगा दोनों आपस में यहाँ मिलेंगे, अब मिल करके ये तीसरे रास्ते पर चलना शुरू कर देंगे। तो I one plus I two current जाएगा यहाँ से, क्या लिखा है बेटा, I one plus I two current जाना शुरू करेगा इस वाले पाथ से, किसमें, are to में, और फिर यहाँ आएगा। जैसे ये सी पर पहुंचेगा, आई आर टू से जा रहा है कौन सा current, I one plus I two, जैसे ये पॉइंट सी पर पहुंचेगा इसको फिर दो रास्ते मिल गए। तो ये जो आपका I one है वही है, दो दोस्त आपस में चले, साथ में गए, फिर जंक्शन सी पर मिले, कहे भाई अब तू चल अपने घर, मैं चलता हूँ अपने घर। तो I one जहाँ से निकला था सेल वन से, I one क्या होगा, वहां से फटाफट मूव करेगा, यहाँ से मूव करके फिर से इसमें आर वन में होते हुए चला जाएगा अपने माइनस पॉइंट टर्मिनल में। और जो हमारा आई टू है यहाँ से मूव करते हुए अपने ई टू में चला जाएगा, ठीक है, दूसरे सेल में चला जाएगा माइनस टर्मिनल में। तो इस तरीके से करंट आपका चलता है, ठीक। यहाँ पर अब देखिए हम वोल्टेज लॉ की बात करते हैं कि इसका जो एल्जेब्रिक सम होता है delta V is equal to कितना होता है, जीरो, यानी सारे वोल्टेज का सम कितना होता है, जीरो होता है। तो आइए हम इस बात को समझ लेते हैं किस तरीके से बोला गया है कि सम ऑफ डेल्टा वी कितना होता है बेटा, जीरो होता है। वोल्टेज सम कितना होता है, जीरो होता है। कैसे होता है, आइए इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखिए कहानी कुछ इस तरीके से है इसमें समझिएगा, इसमें देखो दो लूप बन रहे हैं। कौन से लूप? एक for loop A B C A, इस लूप की बातचीत करेंगे हम लोग। इसमें देखिए इस लूप में क्या हो रहा है कि हम चलेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन। कैसे चलेंगे बेटा? क्लॉकवाइज डायरेक्शन, है ना। आप एंटी क्लॉकवाइज भी चल सकते हैं, क्लॉकवाइज भी चल सकते हैं, एज योर विश, ठीक है। हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन चल रहे हैं। क्लॉकवाइज डायरेक्शन चलने से क्या होगा कि हम करंट के अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो एक बात ध्यान रखिएगा, अभी मैं लिखवा दूंगा सब कुछ आपको, ठीक है। जब आप करंट के अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं, ठीक है ना, तो जो आपका वोल्टेज होता है वो क्या होता है, नेगेटिव हो जाता है। तो देखिए आप जैसे ही ऐसे चले तो करंट इधर जा रहा है, लेकिन आप चल ऐसे रहे हैं, तो क्या हो जाएगा आई वन। देखो आपको पता है एक फार्मूला कि सर आर इक्वल टू क्या होता है, वी अपॉन में आई, ठीक है। लेकिन वोल्टेज चाहिए तो क्या हो जाता है, <coughs> I into R is equal to V, voltage का फार्मूला यही होता है। तो वोल्टेज चाहिए तो आई वन आर वन क्या हो जाएगा यहाँ पे, नेगेटिव, क्या हो जाएगा, नेगेटिव। लेकिन फिर आप ऐसे आके ऐसे जा रहे हैं, मुड़ के ऐसे जाएंगे, तो अब मुझे आप बताइए ऐसे मुड़ करके इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो करंट किधर आ रहा है, ऊपर से इधर नीचे आ रहा है, लेकिन आप जा कहाँ रहे हैं, नीचे से ऊपर, अपोजिट डायरेक्शन में आप फिर जा रहे हैं। तो करंट के अपोजिट डायरेक्शन में चलने पर आपका वोल्टेज फिर क्या हो जाएगा, माइनस में। यहाँ एक माइनस हुआ वो ठीक, यहाँ फिर माइनस में हुआ, तो इसमें करंट कितना आ रहा है, आई वन आई टू, किसमें, आर टू में, सेकेंड रेसिस्टेंस में। तो I one plus I two into R two is equal to क्या हो जाएगा, एल्जेब्रिक सम जीरो। जैसा आपने पढ़ा था कि क्या होता है, यही होता है किरचॉफ का वोल्टेज लॉ कि एल्जेब्रिक सम कितना होता है, जीरो होता है वोल्टेज का, ठीक। तो ये हो गई कहानी, इस तरीके से हमने समझा। दूसरे लूप की बात करें तो लूप किसमें, A C D A, A C D A में बात करें तो आप बहुत गौर से देखिए बच्चा पार्टी कि आप जैसे इधर से, अब देखो अब आप क्लॉकवाइज चलेंगे तो आप करंट के चलने की डायरेक्शन में चल रहे हैं, इधर से आके मुड़ के ऐसे आएंगे, तो आप देख रहे हैं करंट की डायरेक्शन में जाने पर वोल्टेज क्या होगा, पॉजिटिव होता है। तो सिंपल सी बात है, तो I one plus I two into R two plus में है, और फिर वापस आप ऐसे ही आएंगे, मुड़ के ऐसे ही जाएंगे, तो करंट के डायरेक्शन में ही आप जा रहे हो। तो यहाँ पर का वोल्टेज यानी I two R three, I two I two होगा यहाँ पे, आई टू आर थ्री, ये कितना होगा बच्चा, ये भी क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन आप यहाँ पे वोल्टेज के नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो सिंपल सी बात है यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस ई टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माइनस ई टू, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया ई टू और इज इक्वल टू क्या हो गया, जीरो। तो इस तरीके से आप किरचॉफ लॉ को क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं वोल्टेज लॉ को, ठीक है ना, कि एल्जेब्रिक सम जीरो कैसे होता है। तो मैंने यहाँ पे आपको लूप लॉ समझा दिया अच्छे से, आई होप आपको सारी बातें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो मैंने एक बार, एक बार मैं फिर से और इसको रिवाइज कर देता हूँ, उसके बाद मैं इसको लिखवा भी देता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एक बार मैंने रिपीट कर देता हूँ, मैं, मैं, मैंने क्या बोला बच्चा, <coughs> एक बार शुरू से पूरा एक बार रिपीट मार देता हूँ मैं। ये सेल है बेटा जिसका ई एम एफ कितना है, ई वन, यहाँ पर रेसिस्टेंस लगा है आर वन।
यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा है आर टू, ए और सी के बीच में, और नीचे सेल कितना लगा है बेटा, सेल लगा है जिसका ई एम एफ कितना है ई टू, यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा है आर थ्री। अब आपको पता है यहाँ से क्या होगा, करंट निकलेगा ई वन से, आई वन करंट निकला, जंक्शन ए पर पहुंचेगा, और यहाँ से करंट निकला ये जाकर के ए पर पहुंचेगा, दोनों आपस में मिलेंगे, उसको तीसरा रास्ता मिला यहाँ से जाने का, तो I one plus I one यहाँ से आई टू नीचे से मिल के यहाँ से करंट फ्लो करेंगे। आर टू में कौन सा जाएगा, I one plus I two current जाएगा, दोनों मिल करके। फिर यहाँ जैसे सी पर पहुँचेंगे, यहाँ पर कहेगा भाई अब चलो आप अपने घर हम अपने घर, तो आई वन कहाँ जाएगा, अपने जहाँ से निकला था सेल पहले से, पहले सेल में चला गया, और आई टू चला गया दूसरे सेल में। तो सिंपल सी बात है, अब आप चूंकि वोल्टेज लॉ की बात कर रहे हैं तो वोल्टेज लॉ यहाँ पे आप देखेंगे दो लूप बन रहा है, एक लूप ऊपर वाला है, एक लूप नीचे का है। तो ऊपर वाला लूप क्या है बेटा, ए बी सी ए। जब ऊपर लूप, लूप में हम क्या करते हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलते हैं, तो जब आप चलते हैं तो करंट के चलने की डायरेक्शन में हमेशा वोल्टेज क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप करंट के चलने के अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो वो क्या होगा, नेगेटिव। लेकिन यहाँ पे आप देखिए क्लॉकवाइज ऐसे चल रहे हैं तो करंट ऐसे जा रहा है, लेकिन चल आप कैसे रहे हैं, ऐसे चल रहे हैं। इसका मतलब होता है कि आपको वोल्टेज नेगेटिव लेना है, लेकिन आप आ इसके पॉजिटिव टर्मिनल से, मतलब इधर से आ रहे थे, तो आपका जो ई वन होगा वो तो पॉजिटिव हो लिया, लेकिन जो आपका वोल्टेज होगा आई वन आर वन वो नेगेटिव होगा। फिर वापस आप ऐसे जा रहे हैं, करंट ऐसे आ रहा है, तो फिर आप अपोजिट जा रहे हैं, तो फिर यहाँ का वोल्टेज भी, वोल्टेज यहाँ कैसे आर टू और I one plus I two, ये भी क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, और इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। समझ गए बात को, क्योंकि ओवरऑल क्या होता है, delta V equals to zero. इसके बाद जब आप सेकेंड लूप लेते हैं, नीचे वाला लूप लेते हैं, A D C A, clockwise direction में ही चलना है, हम चलते हैं इस डायरेक्शन से ऐसे की तरफ, तो जैसे ऊपर से करंट आ रहा है आप उसी डायरेक्शन में जा रहे हैं, यानी यहाँ का वोल्टेज क्या होने वाला है, पॉजिटिव, यानी कि I one I two plus I one plus I two into R two क्या हो जाएगा, प्लस में। फिर आप वापस ऐसे मुड़ के जाएंगे तो सिंपल सी बात है, आप फिर भी करंट की डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो करंट की डायरेक्शन में चलने पर वोल्टेज क्या होगा, पॉजिटिव, यानी आई टू आर थ्री क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। जब ये भी पॉजिटिव हो गया बच्चा पार्टी, तो अब लेकिन यहाँ पर आप नेगेटिव डायरेक्शन की तरफ चल रहे हैं इसके, इस सेल के ई एम एफ के, तो ई एम एफ क्या हो जाएगा, माइनस में। देख लो, और सबका एल्जेब्रिक सम किसके इक्वल हो गया, जीरो के इक्वल हो गया। तो इसको आपको समझ के रखना है, जब आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपको एक्सप्लेन करके चलना है। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। तो मैं बगल में जो मैंने बोला है इसको मैं लिख देता हूं और आप भी क्या कर लेंगे, लिख लेंगे। तो लिख लीजिए बेटा, साइन कन्वेंशन की बात हम लोग कर लेते हैं। <coughs> चलिए साइन कन्वेंशन की बात हम लोग करते हैं। यहाँ पे मैं बगल में डायग्राम खींच के लिख देता हूँ। तो पहली बात हमने क्या बताई आपको, पहली हमने बात बताई द E M F is taken positive. The E M F, E M F मतलब ये ई वन है, ये क्या है, ई टू है, ध्यान रखिएगा। द E M F is taken, is taken positive, the E M F is taken positive when we transverse from, when, when दिख रहा है सबको, हाँ, when we transverse from positive to negative terminal, positive to negative terminal of the cell, of the cell. जो बात मैंने आपको बताई थी वही बात मैं लिखवा रहा हूं। पॉजिटिव से जब आप नेगेटिव टर्मिनल में जाएंगे, देखो पॉजिटिव से आप किधर जा रहे थे, इधर नेगेटिव टर्मिनल में जा रहे थे, तो आपका ईएमएफ क्या हो गया, पॉजिटिव। लेकिन जब आप नेगेटिव से पॉजिटिव में जाएंगे तो क्या होगा, माइनस, जो यहाँ पे हमने माइनस में लिखा है, ठीक। चलिए दूसरा पॉइंट, दूसरा point is saying that the EMF is taken negative, the EMF is taken, is taken, the EMF is taken negative when, when transverse from, when we transverse from, from negative to positive terminal, negative to positive terminal, positive terminal of cell, of the cell. बात समझ गए? नेगेटिव से देखिए पॉजिटिव में जा रहे हैं तो क्या लिया जाएगा, ईएमएफ नेगेटिव लिया जाएगा, ठीक। ये रही बात ईएमएफ की। अब आइए तीसरी बात कर लेते हैं हम लोग। तीसरी बात, if the resistor is being transverse, if the resistor is being transversed, if the resistor is being, is being transversed, if the resistor is being transversed in the direction of the current, in the direction of current, in the direction of current, then the potential difference, then the potential difference, then the potential difference is taken positive, is taken positive, is taken positive.
is taken positive, मतलब पॉजिटिव लिया जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस। दैट इज करके मैं लिख देता हूं, that is I into R. ये क्या लिया जाएगा बेटा, पॉजिटिव लिया जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव लिया जाएगा। <coughs> चौथी बात है ना, if the resistor is being transverse, if the, if the resistor is being transversed, transverse in the opposite direction, op-, opposite direction, opposite direction of current, then, then the potential difference, यहां दिख रहा है सबको, then the potential difference, then the potential difference is taken, is taken negative, is taken negative. कहानी खत्म। हमने सारी चीजें जो आपको समझाई है मैंने आपको क्या कर दी बच्चों, लिखवा दी, ठीक है। जितनी चीजें मैंने समझाई थी मैंने आपको लिखवा डाली। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ रही होंगी। जो चीजें हमने आपको बोली थी हमने सारी चीजें आपको लिखवा दी, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हम काम करके चलते हैं। तो ये रहा किरचॉफ लॉ। मैंने किरचॉफ लॉ के बारे में आपको बहुत डिटेल में समझा दिया भी है और लिखा भी दिया है, ठीक है। तो please pause the video to note it down. Okay बच्चों, अब हम देखिए मिलेंगे नेक्स्ट, अब देखिए बच्चों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video lecture में, फिर वहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे व्हीट स्टोन ब्रिज। क्या डिस्कस करेंगे बच्चों? व्हीट स्टोन ब्रिज। आपको कहोगे सर ये क्या चीज होता है, ब्रिज क्या है, जिसको बोलते हैं हम लोग हिंदी में अगर बोले तो बोलते हैं व्हीट स्टोन सेतु, है ना। अब ये क्या होता है, व्हीट स्टोन ब्रिज क्या होता है? तो व्हीट स्टोन ब्रिज में हम क्या करते हैं कि चार रेसिस्टेंस को जोड़ते हैं, फोर रेसिस्टेंस को हम क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं, जिसमें से एक रेसिस्टेंस क्या होता है, अननोन होता है। क्या होता है बच्चों, एक रेसिस्टेंस हमारा अननोन होता है। उस अननोन रेसिस्टेंस को फाइंड आउट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, व्हीट स्टोन ब्रिज का यूज करते हैं। तो ये था थोड़ा सा बात इसके बारे में। तो Wheatstone bridge is important part, है ना। मिलेंगे नेक्स्ट video lecture में, तो हम लोग व्हीट स्टोन ब्रिज के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिर मीटर ब्रिज के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ओके बच्चों, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद।